हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका S.K CLASSES MURSAN में। तो आज मैं आपके लिए बहुत ही बेहतरीन वीडियो लेकर आया हूँ, जिसके अंदर हम क्लास टेंथ यूपी बोर्ड के लिए जो एग्जाम्स होने वाला है, यानी कि जो एग्जाम आपका 27 फरवरी को मैथ्स का होने वाला है, उसके लिए ये वीडियो है। इस वीडियो के अंदर हम मोस्ट एक्सपेक्टेड जो क्वेश्चंस हैं, यानी जो प्रश्न बार-बार पूछे जाते हैं, उन प्रश्नों के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले मैं स्टार्टिंग में ही आपको बता देता हूँ कि आप लोग ये ना समझें कि ये जो क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ हंड्रेड वन परसेंट वही क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिले, ऐसा ज़रूरी नहीं है। लेकिन इन क्वेश्चंस का आना बहुत ज़्यादा संभावना है, बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि ये क्वेश्चन आपको देखने को मिले। तो इस इरादे से आप इस वीडियो को देखें, इन क्वेश्चंस पे आपको ज़्यादा ध्यान देना है। बस इतनी सी बात है कि इन क्वेश्चनों को आपको एक बार ज़रूर करके देखना है। इसके अलावा आप प्रैक्टिस करें, जितना हो सके प्रैक्टिस करें सभी चीज़ों की, लेकिन इस वाले वीडियो में, इस वाली वीडियो में जितने भी क्वेश्चंस हैं उनको आप थोड़ा सा दे-, देख के जाएं। तो एक और बात मैं आपको बता देता हूँ, जैसे मैंने ये जो प्रश्नावली ली है, एक्सरसाइज ली है, वो नई बुक के अकॉर्डिंग है इसमें। तो हो सकता है पुरानी बुक में जो बुक तुम्हारे पास है एनसीईआरटी की, उसमें ये एक्सरसाइज, जैसे मान लो मैं 1.1 की बात कर रहा हूँ, हो सकता है उस वाली बुक में वो 1.2 हो या 1.3 हो। तो आप क्वेश्चंस को मैच करें। मैं जिस क्वेश्चन को टिक करवा रहा हूँ, आप उस क्वेश्चन को अपनी वाली बुक में देखें कि वो किस एक्सरसाइज के अंदर आ रहा है, और वहाँ आप अपना निशान लगा लें या टिक लगा लें। ये ध्यान रहे कि मैं जो एक्सरसाइज बता रहा हूँ, ज़रूरी नहीं है वो भी तुम्हारी बुक में वही एक्सरसाइज हो, क्योंकि ये न्यू बुक के अकॉर्डिंग है एक्सरसाइज, जो नई बुक सिलेबस को रिड्यूस करने के बाद आई है। ठीक है, इतनी सी बात सबको क्लियर है। तो देखिए, पहली बात प्रश्नावली 1.1 में पहला जो क्वेश्चन है कि अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में लिखिए, यानी कि प्राइम फैक्टराइजेशन के रूप में इसको लिखना है। इंग्लिश की बात करूँ तो इंग्लिश वाले भी देख सकते हैं जो इंग्लिश मीडियम से हैं। तो ये वाला क्वेश्चन आपको थोड़ा सा देख लेना है, यानी इनको अभाज्य गुणनखंडों के रूप में किस तरीके से लिखा जाता है वो चीज़ आपको देख लेनी है। ठीक है, आगे चलते हैं। दो, इसी एक्सरसाइज में और भी क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 2 3 4 आप देख सकते हो। तो इसमें आप ध्यान रखें, क्वेश्चन नंबर जो 4 है, क्वेश्चन नंबर जो 4 है इसका ध्यान रखें आप, क्वेश्चन नंबर 4 का ध्यान रखें, 4 इंपॉर्टेंट है आपका, क्वेश्चन नंबर 4 इंपॉर्टेंट है, इस वाले क्वेश्चन को आप लगा सकते हो। ठीक है, आगे चलते हैं थोड़ा, इसमें यही इंपॉर्टेंट है। अब थोड़ा एक्सरसाइज 1.2 पे आते हैं, तो इसमें आप क्वेश्चन फर्स्ट को लगा लें, क्वेश्चन फर्स्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी सिद्ध कीजिए रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है, prove that root five is a irrational number. Root पाँच की जगह रूट तीन आ सकता है, रूट दो आ सकता है, तो आप इसको इंपॉर्टेंट समझें और इसको तैयार कर लें। ठीक है, आगे चलते हैं।
थोड़ा एक्सरसाइज 2.2 पे आते हैं। अब ये एक्सरसाइज 2.2 आपकी किताब में हो सकता है 2.3 हो या 2.4 हो या हो सकता है 2.2 हो, तो आप क्वेश्चंस को ध्यान दें, एक्सरसाइज को नहीं। इसमें आप एक काम करें, देखो इसमें से एक क्वेश्चन आता ही आता है, क्वेश्चन फर्स्ट में से कोई भी एक क्वेश्चन तैयार कर लें, आता ही आता है। एक अगर आपको करना आ जाएगा आ जाएगा तो सारे आ जाएंगे, ठीक है। इसमें चार नंबर का क्वेश्चन आता ही है, चार मार्क्स का क्वेश्चन दिखेगा आपको, चार मार्क्स का क्वेश्चन आता है इसमें से। आगे चलते हैं थोड़ा, अगर आगे देखा जाए तो एक्सरसाइज 3.2, ठीक है। तो इसमें ये तो समीकरण है जो हल करने हैं वो तो आपको आते ही होंगे। इसमें अगर मैं क्वेश्चन की बात करूं तो तीसरे क्वेश्चन में कुछ पॉइंट हैं, चार पाँच छः पॉइंट हैं जो आपकी वर्ड प्रॉब्लम्स हैं, आपकी वर्ड प्रॉब्लम्स हैं। तो इसमें आप एक तो याद रखें, एक तो आप ये पहला पॉइंट दो संख्याओं का अंतर वाला, डिफरेंस ऑफ टू नंबर, ये वाला, और इसके अलावा आप थोड़ा सा देख लें ये वाला पांचवा, पांचवा और छठवां, ये दोनों क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पूछने की पूरी पॉसिबिलिटी है। यानी भिन्न वाला दो जोड़ दिया ये पांचवा पॉइंट और ये छः वाला यानी जैकब वाला। जो इंग्लिश मीडियम के बच्चे हैं वो समझ लेना कौन से क्वेश्चन की बात कर रहा हूँ मैं। आपके ऐसा बेशक इंग्लिश मीडियम में हो आप, इंग्लिश में होगा क्वेश्चन लेकिन डाटा वही होगा, जैसे दो जोड़ दिया जाए nine upon eleven, five upon से जैकब, ये डाटा वही होगा। आगे चलते हैं थोड़ा तीन पॉइंट तीन की बात करूं तो देखो ये तो आपके हल हैं विलोपन विधि और प्रतिस्थापन विधि से सॉल्व करने। इसमें अगर बात करूं जो वर्ड प्रॉब्लम के क्वेश्चन है तो इसमें आप याद रखें ये तीसरा जो पॉइंट है ये वाला पॉइंट, यानी दो अंकों की संख्या के अंकों का योग नौ है, तो ये वाला बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं, आगे चलते हैं चार पॉइंट दो पे आ जाते हैं। तो इसमें आपके द्विघात समीकरणों के मूल ज्ञात करने वो तुम्हें आता होगा। अगर मैं बात करूं इसमें, अगर मैं बात करूं इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की तो आपका देखो मैं आपको बता देता हूं, एक तो एक तीसरा और एक चौथा, दोनों ही इंपॉर्टेंट है। तीसरा क्वेश्चन और चौथा क्वेश्चन, ये एक सौ बयासी और तीन सौ पैंसठ देख लेना, इंग्लिश में अगर आपकी बुक है तो ये देख लेना, ठीक है। चलो आगे चलते हैं, ये दोनों इंपॉर्टेंट है, इन पर थोड़ा ज़्यादा ध्यान देना। चार पॉइंट तीन में आते हैं, चार पॉइंट तीन में देखो ये क्वेश्चन नंबर टू है, जो क्वेश्चन नंबर टू, इस पर थोड़ा फोकस कर लेना, के की वैल्यू पूछ रहा है इसमें, तो इसको देख लेना किस तरीके से होगा। आगे चलते हैं, देखो यहाँ पाँच पॉइंट दो है, यानी एपी वाला चैप्टर है ये, समांतर श्रेणी वाला, तो इसमें मैं आपको थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट बता देता हूँ, ठीक है। बाद बाकी आपको करनी तो प्रैक्टिस सभी क्वेश्चन होगी, लेकिन ये जो क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ ये एक बार जरूर करके देखने हैं। यानी इसमें आप आठ माह एट वाला जो क्वेश्चन है, एट वाला क्वेश्चन, ये एपी में फिफ्टी टर्म्स हैं, यानी पचास पद हैं, ये वाला ध्यान रखें, आठ वाला एक तो। और आगे चलते हैं थोड़ा, और इसके अलावा एक आप ग्यारह वाला, एक आप ये ग्यारह वाला इम्पोर्टेंट समझें। और थोड़ा सा आगे चलते हैं, बस यही थोड़ा सा आप याद रखें। मैंने क्या बताया, आठ वाला और ग्यारह वाला, ये थोड़ा आप ध्यान रखें, दोनों ही इम्पोर्टेंट हैं। आप चाहो तो एक सात वाले को और कर लेना, ये भी इम्पोर्टेंट है। अब थोड़ा आगे चलते हैं, पाँच पॉइंट तीन में देखना, पाँच पॉइंट तीन में ये तो आसान है, आप ये तो आसानी से कर सकते हो। इसमें अगर मैं इनमें से बात करूं, इनमें से अगर मैं बात करूं तो आप याद रखें नौ वाला जो क्वेश्चन है ये इम्पोर्टेंट है, नौ वाले को आप तैयार कर लें। इसके अलावा आप चाहो तो आठ वाले को भी तैयार कर सकते हो अच्छे तरीके से। ये दोनों क्वेश्चनों की पॉसिबिलिटी ज़्यादा है। देखो मैं आपको फिर बता देता हूँ, मैं एक पॉसिबिलिटी बता रहा हूँ, मैं आपसे ये नहीं कह रहा हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन आएंगे, लेकिन आपको एक पॉसिबिलिटी बता रहा हूँ कि ऐसे क्वेश्चन पूछने के ज़्यादा चांस रहते हैं और पूछे भी गए हैं। पिछले साल लास्ट चार पाँच साल की बात करें तो ये क्वेश्चन ज़्यादा पूछे गए। छः पॉइंट दो पे आ जाते हैं, छः पॉइंट दो की बात कर लेते हैं, ध्यान से सुनना। तो इसमें आप इस क्वेश्चन टू को, क्वेश्चन टू को पूरा तैयार कर लें, क्वेश्चन टू, क्वेश्चन टू को पूरा कंप्लीट तैयार कर लें। इसमें तीन पॉइंट है, तीनों पॉइंटों को अच्छे तरीके से तैयार कर लें, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे इसमें मैंने एक और क्वेश्चन देखा था, हम्म, इसमें आप एक, चलो बाद बाकी तो आप प्रैक्टिस करोगे ही। छः पॉइंट तीन में आते हैं, छः पॉइंट तीन में आप एक तो ये क्वेश्चन नंबर टू, ये पिछली मतलब प्रीवियस ईयर में कई बार पूछा गया है, ये दूसरा वाला, ये तैयार कर लेना। इसके अलावा, इसके अलावा देखो मैं आपको बता देता हूँ, ये जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, फोर वाला क्वेश्चन है, तैयार कर लेना। क्वेश्चन देख लेना आप लोग, ये मत देखना कौन सी एक्सरसाइज में कौन से नंबर का क्वेश्चन, आप अपनी बुक में क्वेश्चन मैच कर लेना। जो क्वेश्चन यहाँ लिखा हुआ है वो आपकी बुक में कौन सी एक्सरसाइज में है, कौन से नंबर का क्वेश्चन है, वो आप मैच कर लेना, ठीक है। आगे चलते हैं, सात पॉइंट एक की बात करूं मैं तो इसमें आप इस वाले क्वेश्चन को लगा लें और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आठवां क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट, आठवां क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है ये आपका आठवां क्वेश्चन। अब ये देख लेना, ये क्वेश्चन आपकी बुक में कौन सी एक्सरसाइज में, आठवां क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा ये दसवां, आठवां और दसवां, आठवां और दसवां दोनों को देख लेना, आठवां क्वेश्चन और दसवां क्वेश्चन। इसमें तो एक्सरसाइज सात पॉइंट एक में, आपकी बुक में कौन सा क्वेश्चन है देख लेना, कौन सी एक्सरसाइज में।
आगे चलते हैं। सात पॉइंट दो की अगर मैं बात करूँ तो एक तो देखो आप इसको तैयार कर लेना, दूसरे वाले को समत्रिभाजित, ठीक है, समत्रिभाजित करने वाले निर्देशांक याद करने हैं। तो दूसरा वाला जो क्वेश्चन है ये टू नंबर का, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, ये वाला क्वेश्चन नंबर टू। आगे चलते हैं, इसमें एक और क्वेश्चन है, मैं आपको बता देता हूँ, क्वेश्चन नंबर एट, देखो ये वाला जिसमें A P equal three upon seven A B दे रखा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको तैयार करके ले जाना, ठीक है। बाद बाकी आप प्रैक्टिस करना सारे क्वेश्चंस की, लेकिन इन क्वेश्चंस पे थोड़ा ज़्यादा ध्यान देना। आगे आते हैं एट पॉइंट वन में, तो एट पॉइंट वन में पहले तो आप पहले ही क्वेश्चन को तैयार करना, फर्स्ट क्वेश्चन एट पॉइंट वन में फर्स्ट क्वेश्चन आपको तैयार करना है। आप देख लेना आपकी बुक में ये कौन सी एक्सरसाइज है। आगे चलते हैं ज़रा, और इसमें बाद बाकी इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ है नहीं, आप हाँ ठीक है, ठीक है। अब चलते हैं एट पॉइंट टू में। देखो एट पॉइंट टू में ये वैल्यू वाले तो आसान होते हैं, तो आप कर लोगे। इसके अलावा इसमें तीसरा क्वेश्चन एट पॉइंट टू में तीसरा क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट कहूँगा मैं question number third. Tan A plus B बराबर रूट थ्री दे रखा है और tan A minus B one upon root three दे रखा है, ए और बी की वैल्यू पूछी है। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इसको तैयार कर लेना अच्छे से देख के जाना। आगे चलते हैं एट पॉइंट थ्री। देखो मैं ये कहूँगा एट पॉइंट थ्री में तो आप पूरी एक्सरसाइज को तैयार करें, ऑल एक्सरसाइज तैयार करें, कोई भी क्वेश्चन आ सकता है। फिर भी मैं आपको बता देता हूँ थोड़ा सा कि आप थोड़ा इन क्वेश्चंस पे, यानी फोर वाले क्वेश्चंस के ये पॉइंट हैं, इसमें चार पांच पॉइंट हैं, जितने भी पॉइंट हैं आप इनमें एक तो देखो ये सेकंड वाला पॉइंट टू सेक ए लाना आर एच एस में, टू सेक ए लेके आना है, देख लेना कौन से एक्सरसाइज में ये क्वेश्चन है, बराबर में टू सेक ए लाना है। एक तो ये आपका ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा इसके अलावा आप एक इसको तैयार कर लेना सिक्स वाले को, sec A plus tan A लेके आना है, एक आप इसको तैयार कर लेना। बाद बाकी मैं कहूँगा कि आप ऑल एक्सरसाइज की प्रैक्टिस करें अच्छे तरीके से, इन क्वेश्चंस को थोड़ा ज़्यादा देख सकते हो आप। नाइन पॉइंट वन में तो देखो एक ही एक्सरसाइज है और इनका कॉन्सेप्ट भी क्लियर होता है कि बहुत ही आसान है, एक ही कॉन्सेप्ट है, बस आपको देख लेना है, फिगर बना लोगे तो क्वेश्चन कर लोगे। फिर भी मैं आपसे कहूँगा कि क्वेश्चन नंबर टू, ये जो आंधी आने से पेड़ टूट जाता है, ये ज़्यादातर पूछ लिया जाता है, आंधी आने से पेड़ टूट जाता है, ये क्वेश्चन आप तैयार कर लेना। फिर भी इसके अलावा देखो इसी में एक एग्जाम्पल है, एक एग्जाम्पल है आपका इसी एक्सरसाइज में, उसमें क्या है, एक इलेक्ट्रिशियन है जो खंभे पर चढ़कर वहाँ तार वायर कट हो गया टूट गया उसको सही करती है, वो वाला एग्जाम्पल है, आप उसको तैयार कर लेना एक।
इसके अलावा ये सब तुम्हें प्रैक्टिस करनी है, मैंने इंपॉर्टेंट आपको बता दिया है। अब देखो अगर मैं दसवें वाले चैप्टर की बात करूँ तो देखो टेन पॉइंट टू एक्सरसाइज में आप ये चीज़ तैयार करना। एक तो देखो ये वाला question number seven, question number seven read कर लें और आप देख लें आप कौन सी एक्सरसाइज में है ये सेवन वाला, अपनी बुक में ये और जरूर देख लेना कौन सी एक्सरसाइज में। इसके अलावा ये वाला दसवां क्वेश्चन, दसवां क्वेश्चन ये वाला देखो इसमें टेन पॉइंट टू है। क्वेश्चन नंबर एक तो मैंने बताया सेवन वाला और एक मैंने बताया टेन वाला, ये टेन वाला, ठीक है। आगे चलते हैं eleven point one, eleven point one की बात करें, देखो एक ही एक्सरसाइज है इसमें, तो आपकी बुक में कई होंगी। ये इलेवन पॉइंट वन वाला चैप्टर है पृष्ठ क्षेत्रफल नहीं, ये आपका वो है एरिया रिलेटेड टू सर्कल, यानी वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल। इसमें आपको सारे क्वेश्चन तैयार करने हैं, एक ही फार्मूला लगता है, बहुत ही आसान चैप्टर है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिर भी अगर मैं बात करूँ तो देखो एक तो ये मिनट वाली सुई, जिसको तैयार कर लेना आप लोग, और मैं आपको बता दूँ एक आप चाहो तो ये वाला कर सकते हो, सातवां, सातवां क्वेश्चन और कर सकते हो, और आप चाहो तो एक ये घोड़ा वाला आठवां क्वेश्चन। ये दो तीन क्वेश्चन है जो आपको ज़्यादा तैयार करने हैं, बाद बाकी तो ये आसान चैप्टर है, आप सारे क्वेश्चन कर सकते हो, ठीक है। अब मैं बारह पॉइंट एक की बात कर रहा हूँ, पुरानी बुक अगर तुम्हारे पास है तो उसमें तेरह पॉइंट एक होगा, यानी पृष्ठ क्षेत्रफल और आयतन, सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम। तो इसमें एक तो पहला ही क्वेश्चन है, पहला ही क्वेश्चन आपको तैयार करना है, एक तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा तीसरा, एक ही तीसरा तैयार कर लेना है। तो मैं आपको जो क्वेश्चंस बता रहा हूँ वो आपको ज़रूरी ही करने हैं, बाद बाकी आपको प्रैक्टिस अलग से भी करनी है। ऐसा नहीं आप इन्हीं क्वेश्चंस को पढ़ के चले जाएँ, ऐसा नहीं करना है आपको, सारे क्वेश्चंस पढ़ लें, पढ़ने हैं, लेकिन मैं बता रहा हूँ इन क्वेश्चंस पर थोड़ा ज़्यादा ध्यान देना है बस। बारह पॉइंट दो पे आ जाते हैं। इसमें आपको एक तो देखो पहला क्वेश्चन, ठीक है, अर्धगोले पर खड़े एक शंकु के आकार का है ये वाला क्वेश्चन, देख लेना आपकी कौन सी एक्सरसाइज में है ये क्वेश्चन। और इसके अलावा आपको एक गुलाब जामुन वाला, चाहे आप इंग्लिश मीडियम में चाहे हिंदी मीडियम में, ये गुलाब जामुन वाला भी आप तैयार कर लेना, ठीक है। बाद बाकी आप प्रैक्टिस करोगे तो आगे के चैप्टर्स जो चौदह पंद्रह प्रोबेबिलिटी यानी प्रायिकता और सांख्यिकी, उसमें आपको देखो सांख्यिकी में तो वही है, तीन चार कॉन्सेप्ट हैं, आप उनको तैयार करके हर एक क्वेश्चन कर लें, एक जैसे क्वेश्चन होते हैं सारे, एक कर लोगे तो सारे कर लोगे, वो तो कैलकुलेशन वाली बात है। ऐसे प्रोबेबिलिटी भी, भी आपका आसान चैप्टर है तो उसमें मैंने एक्सपेक्टेड कुछ नहीं बताया है। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे जो ज़्यादा एक्सपेक्टेड रहते हैं हर बार, ये मैंने आपको बता दिए हैं, ठीक है।
अगर वीडियो पसंद आई है, अगर पहले तो आप ट्वेंटी सेवन तारीख को यानी अपना पेपर दें, उसके बाद अगर आपको लगे कि हमारे जो क्वेश्चंस इन्होंने बताए थे वो बहुत ज़्यादा क्वेश्चन उन्हीं टाइप के या उन्हीं जैसे या वही क्वेश्चंस आए, तो आप वीडियो को फिर लाइक कर देना बाद में, बाद में लाइक करना और अपने दोस्तों को शेयर करके भी बताना कि ये क्वेश्चंस हमको बताए थे और ये क्वेश्चन पेपर में दिखे। ठीक है, थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।